हेलो फ्रेंट्स आपका स्वागत हैं आपके पने यूट्यूब चैनल राजसरकारी जोग 24 में फ्रेंट्स आज के स्वीडिये में बात कने वाले स्टेट बेंग ओफ इंडिया कलर्क एडमिट कार 2022 के बारे में तो आज के स्वीडिये में जानेंगे कि SBI कलर्क जूनियर एसोसेट कस्टमर सपोर्ट एंड सेल्स का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है अपने मोबाइल से इसका मैं आपको इस्टे बाइस्टे प्रोसस दिखाने वाला हूँ तो फ्रिंट्स वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको सबसे पहले जो आपका एडमिट कार जारी किया गया है इसके सम्माने दिसा निर्देस आपको बता देता हूँ उसके बाद बात करेंगी कि आपको एडमिट कार कैसे डाउनलोड करना है अपने mobile से और इसका जो download का link है direct link भी आपको में provide करवा दूँगा तो prints यहाँ पर मैंने पहला है एक admit card यहाँ पर open क्या हुआ है जहाँ पर आप देख सकते है अपकी जो admit card है उसकी general details आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है इसका बाद आपका यहाँ पर exam है exam date देखने को मिलेगी exam reporting 10 कब जाना है 10.30 बजे आपको अपने exam center पर पहुंच जाना है आपका roll number आपका यहाँ पर इसनी password यहाँ पर आपका online exam होने वाला है तो आप online जो user ID उससे यहाँ पर login कर पाएंगी और password डाल कर आप login कर पाएंगी जो की general details आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी मैंने आपर security परबच के लिए यहाँ पर information को चुपा रखा है इसकी बाद जो आपका यहाँ पर फोटो लगा है इसका जैसा ही फोटो आपको यहाँ पर चिपकाना होगा पहले से आपको चिपका कर लेकर जाना होगा ठीक है और इसके साथ आपको फोटो चिपकाने के साथ साथ दो फोटो और भी आपको अपनी शाथ लेकर जाना है इसके लावा ठीक है तो यह तो आप गर से ही आपको चिपका कर जाना है इसके साथ admin card के साथ इसके बाद एक्ष्ट्रा दो फोटो भी आपको लेकर जाने होंगे इसके बाद जो भी आपका address है आपका address यहाँ पर देखने को मिलेगा exam center देखने को मिल जाता है exam center code देखने को मिल जाता है इस address पर आपको जाना है ठीक है इसके बाद बात करते हैं एक्जाम सेंटर पर आपको क्या-क्या लेकर जाना है, ठीक है, तो एक्जाम सेंटर पर मैंने आपको बता दे, एक तो आपको दो फोटो आपको लेकर जाना है, फोटो दो लेकर जाना है, एक आपको यहाँ पर फोटो आईडी लेकर जाना है, फोटो आईडी में यहाँ पर हो सकते हैं आपका pen card, password या फिर driving license ठीक है permanent driving license water card या फिर आपको यहाँ पर रज़ते हैं photograph के साथ इसमें आपकी photo होना चाहिए bank diary लिजा सकते हैं इसके बाद identity proof के लिए आपको gadget officer, gadget officer का जो certificate होता है वो आप ले जा सकते हैं holiday license आपको यहाँ पर ID card यहाँ पर कोई सी भी ID card college, university की भी ले जा सकते हैं जिसमें आपको photo होना चाहिए आधार card या फिर आप यहाँ पर जना आधार card भी ले जा सकते हैं जिसमें आपका photo होना चाहिए ध्यान रखना है कि आपको original ID आपको लेकर जाना है आपको नहीं चलेगी इसको आपको लेकर नहीं जाना है मैंने आपको बता दिया हैं यहाँ पर जो दूसरे point पर जो ID लिखी इनमें से कोई सी भी एक ID आपको लेकर जाना है वो जो भी क्या होनी चाहिए original ID यहाँ पर होनी चाहिए और आपको यहाँ पर जो exam center है उनमें 15 मिनट पर आपको पहुँच जाना है यानि कि आपका जो exam है कब start हो रहा है साड़ी दस बज़े यहाँ पर start हो रहा है तो आपको साड़ी नो बज़े के लगबग ही आपको पहुच जाना है साड़ी नो बज़े अपने exam center पर पहुच जाए ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो यदि आप लेट हो जाती है 15 मिनट लेट हो जाती है तो आपको परवेश नहीं दिया जाएगा इस पर यहाँ पर confirm लिखा हुआ है इसलिए आपको साइज समय पर आपको exam center पर पहुच जाना है इसके बाद यहाँ पर थे handwriting declaration आपको यहाँ पर दिया गया है इसमें आपको यहाँ पर भोला गया है कि आपको जो admit card है इसमें ही आपको दिया गया है इसके बाद आपके यहां पर signature होंगे और जो भी important information है आपको यहां पर देखने को मिल जाती है जो भी important information मैंने आपको बदा दी है आपको photo chip का कर ले कर जाना है अपने एडिमिकार में दो photo साथ में ले कर जाना है एक original ID ले कर जाना है जिसमें आपका पूरा address आपका नाम पता पूरा complete होना चाहिए अपने photo भी होना चाहिए और इसमें आपका photo भी होना चाहिए जैसे कि आधार card सबसे best रहेगा वो ले जा सकते हैं इसके बाद यहां पर दे सकते हैं आपको जो क्या क्या नहीं ले जा सकते हैं वो आपको यहाँ पर दिया गया है और इसके साथ आपको यहाँ पर क्या क्या ले कर जाना है वो भी यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर दे सकते हैं तीसरे पॉंट में यहाँ पर दिया गया है आप मास्क पायन कर जाना होगा आपक लेकर जाना होगा वहाँ पर अलग से पेन आपको नहीं दिया जाएगा ठीक है आपको यहाँ पर बता दिया है आपको यहाँ पर एको लेटर के साथ आपको यहाँ पर ओरीजिनल आईडी भी हाँ यहाँ पर लेकर जाना है ठीक है तो यह कोई इसके बाद है help sell to exclusion form है, यह सबीके लिए हैं, यह आपको यहाँ पर भर लेना है, इसको ठीक है, जैसे आपको कौन सी बिमारी हैं, तो आपको टिंग मार्ट कर लेना है, नहीं है तो आपको यहाँ पर इसको खाली चोड देना है, यह पिर आपको exam address आपको यहाँ पर लिखना है candidate का आपको signature, full signature आपको यहाँ पर कर देना है, ठीक है यह रहा आपको यहाँ पर important introduction में आपको बता दिया है, admit card से related, अब बात करते हैं, admit card आपको PDF से कैसे download करना है अपने mobile से तो friends, अपना admit card download करने के लिए आपको सबसे पहले sbi.nic.in की official website पर आना है, जिसका link में आपको description box में दे दूँगा, वहाँ से directly आप official website पर आ जाएंगे या फिर आप Google पर सर्च कर सकते है sbi.in उसके बाद आपको यहाँ पर carrier वाले option पर आकर यहाँ पर इस वाली website पर आ सकते हैं, link description में दियावा है इसके बाद यहाँ पर देशते हैं, आपको यहाँ पर इस तरह का निशान दिखाए दे रहा हैं, इस पर आपको क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे recruitment देखने को मिल जाएंगे, इसमें आपको यहाँ पर देखना है कि आपको यहाँ पर JA का notification कहाँ पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो मैं आपको scrolling करके दिखा देता हूँ, कहाँ पर रहें, इस तरह सापको यहाँ पर देखने को श्कोल्ट करना है । यहाँ पर आपको यह T chiptap के आवाला भी देखने को मिल जाता हैं, यहाँ पर क्लिक करके भी यहाँ पर check कर सकते हैं directly, तो prints आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, 7 वी जोड़ी स्थी है, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा हो जाएगा है जिसमें यहां पर से रिक्विट्मेंट ऑफ जूनियर एसोसेट कस्टमर सपोर्ट सेल से ठीक है एडविटारी नमर देखने को मिल जाता है एको लेटर ओलेर प्रेली एकजामने चाहिए ठीक है तो डाउलोड करने की लास्ट टेट पचिस ग्यारा दोजार बा मैं मैं जड़ा से डीकर प्रेंट कर से रिक्विट वू इंडी या इंगलीस आपको से रिक्विट्रिक क्लीने के लिए पाद इसके बाद और बार डालने के बाद यह पर ड़त यहां पर इंटर करना है डेटो बर्थ की तरह से यहाँ पर इंटर करना में सेंपल की तोरप आपको बदा देता हूँ जैसे कि आपकी कुछी की भी यहाँ पर डेटो बर्थ इस तरह से हम यहाँ पर सेंपल की तोरप इस तरह से यहाँ पर लिखते हैं जैसे कि आपके यहां पर डेटो पर थे 17.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018.018 वोबाइस आप अपने आपने जो करसकते हैं तो लोगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का सबक्रिश म्रें को आप मोबाल से छेक पर इसलिंगे भी 100 नहीं होगा यहाँ पर देशते ही फोटो नहीं आ रहा है जब आपको यहाँ पर देशते ही फोटो नहीं आ रहा है जब आपको यहाँ पर देशते ही फोटो नहीं आ रहा है जब आपको यहाँ पर देशते ही फोटो नहीं आ रहा है जब आपको यहाँ पर देशते ही फो का option है इसको आपको select कर लेना है यह आपके option तभी आएगा आपके phone में PDF reader होना चाहिए फिर Google Drive होना चाहिए इसके बाद आपको यह पर select करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं PDF download का option है simply आपको इसमें click कर देना और यहाँ पर जैसे कि आप photo में देखेंगी तो आपका photo भी यहाँ पर आ चुका है जैसे कि यहाँ पर download करेंगी तो download करने के बाद आपको यहाँ पर save का option आएगा वहाँ से save कर लेना है और अपने mobile में PDF में यह save हो जाएगी तो यहाँ पर जैसे save option पर क्लिक करके यहाँ पर save हो जाएगी इस तरह से आप अपना admin का download कर सकते हैं मैंने प्रिंट्स आपको step by step process दिखा दिया है और आपको यहाँ पर website पर विजिट करना या पिर आपको यहाँ पर इस link पर आने में दिक्कतार है तो आपको comment box में pin कर दूँगा वहाँ से आप ले सकते हैं या पर description box में इसका link provide करो दूँगा direct link आपको यहाँ पर आजाएंगे और यहाँ से login करके अपना admin का download कर सकते हैं वीडियो में जान करें आपको अच्छे लेगी वीडियो को like रहें एसे ही latest updates पाने के लिए चैनल को subscribe करके बैल आइकन को own कर लेना और यहाँ पर जो sbica की जो भी latest updates आएगी आगे भी लगतार updates आपको यहाँ पर मिलती रहेगी thank you for watching जय हिंज जय वारत